हेलो बच्चों बच्चों आप लोगों की ऑनलाइन पढ़ाई अब ज़ोर शोर से शुरू हो चुकी है। आशा है आप लोग घर पे अच्छी तरह से अध्ययन कर रहे होंगे। बच्चों, पिछले वीडियो में आपको CLASS THREE में अध्याय दो में शेखीबाज मक्खी का बहुत सारी चीज़ कराया जा चुका है, जैसे कि उसका कहानी पठन, उसका सारांश, उसका शब्दार्थ, उसका प्रश्नोत्तर और उसका चिंतन। आज मैं आपको उस पाठ से संबंधित कुछ ऐसी बात बताऊंगी जो आप, जो आपकी कल्पना के विकास में सहायक होगा। जैसे कि कहानी के हिसाब से बताओ, घमंडी कौन है? तो घमंडी कौन कौन थी? तो घमंडी मक्खी थी। चतुर कौन है? चतुर कौन था? तो चतुर हाथी था। समझदार कौन था? तो समझदार हाथी था। डरपोक कौन था? तो डरपोक शेर था। सबसे चतुर कौन थी? तो सबसे चतुर लोमड़ी थी। आलसी कौन था? तो आलसी हाथी था। दूसरा, इन वाक्यों को अब अपनी भाषा में लिखो, मतलब अपनी हिसाब से इस इस लाइन को लिखना है। जैसे कि पहला है, शेर आग बबूला हो उठा। तो इसको हम अपनी भाषा में कैसे लिखेंगे? शेर गुस्से से पागल हो गया। ख, उसकी जरा खबर लो ना। तो इसको हम अपनी, अपने हिसाब से अपनी भाषा में कैसे लिखेंगे? उसके बारे में पता करो। ग, उस मकड़ी को तो मैं चुटकी बजाते ही ख़त्म कर देती हूँ। तो इसको हम कैसे लिखेंगे अपनी भाषा में? उस मकड़ी को मैं शीघ्र ही मार देती हूँ। घ, जंगल के राजा के मुंह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है? तो इसको हम कैसे लिखेंगे? जंगल के राजा के मुंह से ऐसी बात अच्छी नहीं लगती है। चुटकी बजाने का मतलब है बहुत जल्दी कर लेना। तुम कौन सा काम चुटकी बजाते कर लेते हो, बताओ। तो इसका उत्तर होगा, मैं कंघी करना, जूते पहनना, दूध पीना, आइसक्रीम खाना, ये सारे काम मैं चुटकी बजाते ही कर लेती हूँ। फोर है, इस इनके पास तुमने अक्सर किन किन चीज़ों को उड़ते मंडराते देखा है? जैसे कि जलते बल्ब के आसपास, बल्ब जब जलते रहता है तो उसके आसपास क्या उड़ते रहता है? तो मच्छर, छिपकली और पतंगे। खेतों में, खेतों में तुमने क्या उड़ते हुए देखा है? तो मच्छर, चिड़िया, टिड्डियाँ। इकट्ठे पानी के ऊपर क्या उड़ते रहता है? तो मच्छर और मक्खी। फूलों के ऊपर क्या उड़ते रहते हैं? भंवरे और तितलियाँ। कचरे के ढेर पे क्या उड़ते रहता है? तो मच्छर और मक्खी। हलवाई की मिठाइयों पे क्या उड़ते रहता है? तो मक्खी और मधुमक्खी।
तो बच्चों, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।